नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं the HFF अड्डा और मैं हूं विवेक तिवारी। इस वक्त की एक अपडेट आ रही है, सीधे लिए चलते हैं अपने जानकार के पास। जी बताएं।
जी बिल्कुल विवेक, एक बड़ी अपडेट है भारत और चीन सीमा को लेकर, जहां पर भारत और चीन के बीच गलवान में 15 जून को जो लड़ाई हुई थी उसका एक वीडियो सामने आया है। चीनी मीडिया ने इस वीडियो को ट्विटर के जरिए लोगों तक फैलाने की कोशिश की है और एक प्रोपेगेंडा के तहत इस वीडियो को पोस्ट किया है, जिसमें चाइनीज़ मीडिया अपनी तरीके से अपनी बातों का क्लेम करती हुई नजर आ रही है। ये पहली बार है जब पंद्रह जून को जो, जो हिंसक झड़प हुई थी भारतीय सैनिक और चीनी सैनिकों के बीच में गलवान में, उसका वीडियो जो है वो सामने आया हो। इससे पहले उस घटना का कोई भी वीडियो सामने नहीं आया था। उस घटना में भारत के 20 सैनिक जो हैं वो शहीद हो गए थे, जिसमें संतोष बाबू जो, जो थे वो भी शामिल थे, और चीन के जो सैनिक थे वो करीब 40 से 45 सैनिक भारत के सैनिकों ने मार गिराए थे। ये दावा भारत की ओर से किया गया था। हालांकि तब से लेकर अब तक, यानी कि आज से पहले तक, चीन ने कभी भी इस बात को स्वीकार नहीं किया कि उसके सैनिक जो हैं इसमें मारे गए। हालांकि आज, आज के ही दिन में चीन ने करीब अपने 5 सैनिकों के मारे जाने की पुष्टि की है। 8 महीने से ऊपर का वक्त गुजर चुका है इस लड़ाई को हुए हुए, और तब से लेकर अब तक चीन ने अब तक ये नहीं माना था कि उसके कितने सैनिक इसमें मारे गए। चीन हमेशा से इस बात से इनकार, ऑफिशियली कुछ भी नहीं कहता था, लेकिन उसके मीडिया के जरिए इस बात से वो इनकार ज़रूर करता रहता था। लेकिन पहली बार ये वीडियो सामने आया है जिसमें देखा जा सकता है किस तरीके से सैकड़ों की संख्या में सैनिक जो हैं भारत और चीन दोनों ही तरफ के एक दूसरे से उलझे हुए हैं। काफ़ी धक्का मुक्की और कहा सुनी जो है इस वीडियो में देखी जा सकती है, और इनके हाथों में किस तरीके से जो, जो इसको बोलते हैं मेडाइवल एज के हथियार जो हैं वो हैं, डंडे हैं, डंडों पर कीलें लगी हुई हैं, उस तरह के डंडे हैं, और दोनों तरफ से एक भीषण लड़ाई जो है इस वीडियो में देखी गई है। हालांकि रात के वक्त के सीन भी इस वीडियो में है, जिसमें कुछ एक जगहों पर लाइटें चमक रही हैं, लेकिन उसके बाद जो है एक, एक शोर जैसा सुनाई पड़ता है। तो पहली बार ये मौका है जब चीन की ही तरफ से सही गलवान में हुई उस हिंसा का वीडियो जो है वो सामने आया है। चीन ने दावा ये किया है, जैसा कि कोई भी देश करता है, कि भारत जो है वो उसकी सीमा में घुसने, घुसने की कोशिश कर रहा था, लेकिन सच्चाई जो है वो हम सब जानते हैं कि किस तरीके से चीन जो है अपनी विस्तारवादी नीति के तहत कई देशों पर कब्जा करने की कोशिश करता रहता है, और इसी तरीके से लद्दाख में भी देखने को मिला था। हालांकि भारतीय कूटनीतिक जीत ही कहेंगे कि अब लद्दाख से वो लोग वापस चले गए हैं। सैटरडे को अब एक मीटिंग भी होनी है भारत सरकार के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं और चीन की तरफ से कि आगे इस पर कैसे काम किया जाए। हालांकि ये एक वीडियो जो है ये अपने आप में एक नई प्रॉपर्टी है, एक नई चीज़ है जो सामने आई है कि गलवान में हिंसा जो है वो किस तरीके से हुई थी, उसके विजुअल्स जो हैं वो सामने आए हैं कि तब उस वक्त क्या हुआ था। इसमें स्नाइपर डॉग्स जो हैं वो भी दिखाई पड़ रहे हैं इस वीडियो में कि किस तरीके से दोनों तरफ से एक ज़बरदस्त तरीके से गर्मा गर्मी और एक हिंसक झड़प जो है वो सामने आई थी। और इन तस्वीरों को देखने के बाद में उस वक्त वहां पर गलवान वैली में क्या माहौल था उसका अंदाज़ा लगाना जो है वो मुश्किल नहीं है। चीन लगातार अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत को इसके लिए एक्यूज़ करता रहता है, जबकि सच्चाई यही है कि चीन की जो नीतियां रही हैं, यह चीन न सिर्फ भारत की सीमा के साथ में लद्दाख में, बल्कि इसके अलावा भी कई दूसरे देश उसके साथ जो ताइवान है, उसके अलावा जो दूसरी जगह हैं वहाँ पर चीन जो है वो अपने कब्जे जो है वो तिब्बत का इलाका हो चाहे तो जिस तरीके से उसने पूरा तिब्बत ही हथिया लिया, तो इस तरीके चीन की जो अपनी पॉलिसी रहती है दूसरे की ज़मीन पर या दूसरे देश के कुछ हिस्सों पर कब्जा कर लेना, वो उसके तहत भारत पर भी वो दबाव बनाना चाहता था। गलवान में हिंसक झड़प हुई, भारत के सैनिक जो हैं इसमें 20 शहीद हुए थे, चीन के करीब 40 से 45 सैनिक जो है वो मारे गए थे, ये भारत ने कहा। लेकिन चीन कहता है 8 महीने बाद ही सही कि उसके 4 से 5 सैनिक जो हैं इसमें मारे गए थे, बाकायदा उनके नामों का भी खुलासा चीन ने किया। तो ये एक बड़ी अपडेट है भारत और चीन को लेकर। जहां तक सवाल है लद्दाख में हुए एंगेजमेंट को एंगेजमेंट को देखते हुए कि किस तरीके से दोनों सेनाएं जो हैं एक दूसरे के सामने खड़ी हुई थी, तमाम टैंक्स और तमाम वॉर जोन के तरह से कि कभी भी कुछ भी हो सकता था, कभी भी युद्ध शुरू हो सकता था। लेकिन अब दोनों सेनाएं जो हैं वो अपने अपने इलाके में वापस लौट गई हैं और अब एक प्रोपेगेंडा के तहत, एक एजेंडे के तहत चीन ने, चीनी मीडिया ने ये वीडियो गलवान का रिलीज़ किया है। लोगों का यही कहना है कि आपको इतना वक्त क्यों लग गया, अगर आपके पास फुटेज थी और आपका दावा था कि इंडियन सोल्जर्स जो है वो ट्रेसपासिंग करके आपके इलाके में आ रहे थे, तो आपको 8 महीने का वक्त क्यों लगा ये बताने में कि साहब ऐसा हुआ था, आपको ये वीडियो तुरंत रिलीज़ करना चाहिए था। लेकिन अब 8 महीने के बाद चीन इस वीडियो के ज़रिए एक नए प्रोपेगेंडा, एक एजेंडे के तहत सामने आया है। तो ये एक नई प्रॉपर्टी, एक नया वीडियो जो है वो सामने आया है। जी विवेक।
जी बिल्कुल, आपकी क्या राय है? आप भी कमेंट बॉक्स में जाइए और वहां पर कमेंट करिए। धन्यवाद।